Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. और आज मैं आप लोगों के लिए 4 दिसंबर के जितने भी Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे वो सभी लेकर आई हूँ। यहाँ पर मैं हर एक क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ, तो आप लोग क्वेश्चंस की डिटेल को ज़रूर देखें क्योंकि डिटेल से आप लोगों के स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी बनते हैं। तो आपके एक ही वीडियो में current affairs plus static GK के क्वेश्चंस रिवाइज होते रहते हैं। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव करते हैं। हमारा करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन है, देश की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? तो रोशनी नाडर मल्होत्रा देश की सबसे अमीर महिला बनी है। इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। एच सी एल टेक्नोलॉजीज की चेयरपर्सन 38 साल की रोशनी नाडर मल्होत्रा सबसे अमीर भारतीय महिला हैं और कोटक वेल्थ के सहयोग से हुरून इंडिया ने एक स्टडी करके 100 सबसे अमीर भारतीय महिलाओं की लिस्ट जारी की है और रोशनी नाडर मल्होत्रा सबसे पहले स्थान पर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति वेलेरी गिस्कार्ड का हाल ही में कोरोना के कारण निधन हो गया है? तो फ्रांस देश के पूर्व राष्ट्रपति का निधन हो गया है। इनके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। एक क्वेश्चन आपको स्टैटिक जीके का भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ बात कर लेते हैं, 94 साल के वेलेरी को यूरोपीय देशों को एकजुट करने के लिए जाना जाता था। इन्हें किसके लिए जाना जाता था? तो यूरोपीय देशों को एकजुट करने के लिए जाना जाता था। और ये कब से कब तक राष्ट्रपति रहे थे, इनका शासनकाल कितना था? तो 1974 से 1981 तक ये राष्ट्रपति रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस 3 दिसंबर को मनाया जाता है। इसको मनाने की शुरुआत कब हुई थी, इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं और इसे मनाया क्यों जाता है। तो हर साल विश्व में 3 दिसंबर का दिन अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन का मकसद दिव्यांगों के प्रति लोगों के व्यवहार में बदलाव लाना है और इन्हें उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना है। लोग जैसे कोई तोतला होता है तो उसका मजाक बनाते हैं, अगर किसी का पैर नहीं है तो उसका मजाक बनाते हैं। तो लोगों के अंदर ये भावना जागरूक करनी है कि अगर कोई भी इंसान डिसेबल है तो वो भी हमारे जैसा ही है। साल 1976 में संयुक्त राष्ट्र आम सभा की तरफ साल 1981 को वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे के रूप में घोषित किया गया था। कब किया गया था? 1981 को। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राजीव चौधरी को सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है।
इस क्वेश्चन से आपको काफ़ी जानकारी मिलने वाली है, तो देखते हैं थोड़ा सा। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी ने सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है और इन्होंने किसकी जगह ली है? तो इन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह का स्थान लिया है। और इन हरपाल सिंह को क्या बना दिया गया है, इनके बारे में भी देख लेते हैं। तो हरपाल सिंह भारतीय सेना के इंजीनियर इन चीफ के रूप में नियुक्त हुए हैं। और जो यहाँ पर राजीव चौधरी हैं, ये 27वें सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के पुलिस स्टेशन को देश के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया है? तो मणिपुर राज्य के पुलिस स्टेशन को देश के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया है। इस क्वेश्चन से लगभग आपको पाँच क्वेश्चंस की जानकारी मिलेगी। देख लेते हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने मणिपुर के थोबल जिले में नोंगपोंग सीकमेई पुलिस स्टेशन को देश के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना है और यह पुरस्कार समुदाय के प्रति उनकी व्यावसायिकता, कड़ी मेहनत, समर्पण और प्रतिबद्धता के लिए दिया जाता है। ये तो हो गई 2020 की बात कि कौन से पुलिस स्टेशन को दिया गया है। 2019 में किस पुलिस स्टेशन को दिया गया था, किस राज्य के पुलिस स्टेशन को, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। इम्फाल के सिटी पुलिस स्टेशन को 2019 में देश के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का पुरस्कार मिला था। किसके? इम्फाल के सिटी पुलिस स्टेशन को। और 2018 में किसको मिला था? तो सेम मणिपुर के नंबोल पुलिस स्टेशन को मिला था। राज्य मणिपुर ही था, लेकिन पुलिस स्टेशन का नाम दूसरा था। यहाँ पर बात हुई है मणिपुर राज्य की, तो इसके बारे में जान लेते हैं। मणिपुर पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है। जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था, इस क्वेश्चन से पाँच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, पाँच से ज़्यादा ही बनने वाले हैं, तो देखते रहें। इसके उत्तर में नागालैंड, मणिपुर के उत्तर में नागालैंड स्थित है, दक्षिण में मिजोरम और पश्चिम में असम और पूर्व में म्यांमार स्थित है। डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि मणिपुर राज्य के पश्चिम में कौन सा राज्य स्थित है, तो वो है असम। और मणिपुर राज्य का जो राजकीय फूल है वो क्या है? सिरुई लिली। और मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। और मणिपुर राज्य की जो राज्यपाल हैं वो है नजमा हेपतुल्ला और मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। और मणिपुर राज्य का पशु है संगाई हिरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लव ब्रिगेड अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? तो लव ब्रिगेड अभियान मिजोरम राज्य ने शुरू किया है। इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं कि ये लव ब्रिगेड अभियान है क्या।
मिजोरम सरकार ने एड्स दिवस के अवसर पर एक अभियान लव ब्रिगेड शुरू किया है और इस अभियान में लव ब्रिगेड बनाने के लिए 500 बाइक और कार टैक्सियों का चयन किया गया है। ये ड्राइवर एड्स के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए एड्स परामर्शदाता के रूप में काम करेंगे और इसे Mizoram state AIDS control society ने दिल्ली स्थित एड्स हेल्थ केयर फाउंडेशन और टैक्सी एसोसिएशन मिजोरम के साथ मिलकर आइजोल में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सूरीनाम कौन सी संयुक्त आयोग की बैठक वस्तुतः आयोजित की गई है? तो सातवीं बैठक आयोजित की गई है। क्यों की गई है इसके बारे में जान लेते हैं। भारत और सूरीनाम के बीच सातवीं संयुक्त आयोग की बैठक आयोजित हुई है। इसकी सह अध्यक्षता किसने की है? तो इसकी सह अध्यक्षता विदेश राज्य मंत्री और सूरीनाम के विदेश मामलों के मंत्री द्वारा की गई है। और दोनों देशों ने राजनीतिक बातचीत और द्विपक्षीय संबंधों के महत्व पर जोर दिया है। उन्होंने व्यापार और निवेश के क्षेत्र में सहयोग पर भी सहमति व्यक्त की है। और अपने देश के जो विदेश राज्य मंत्री हैं वो कौन है? वो हैं वी मुरलीधरन। यहाँ पर बात हुई सूरीनाम देश की, इसके बारे में जान लेते हैं। सूरीनाम दक्षिण अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है और यह दक्षिण अमेरिका में सबसे छोटा संप्रभु राज्य है और इसकी राजधानी है पारामारिबो और जो मुद्रा है वो है डॉलर सूरीनाम और वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं वो हैं चैन संतोषी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की संसद ने हाल ही में क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पास किया है? तो हाल ही में न्यूजीलैंड की संसद ने क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पास किया है। इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। न्यूजीलैंड देश की संसद ने हाल ही में क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पास किया है और दोबारा सत्ता संभालने वाली प्रधानमंत्री जैसिंडा अर्डन ने यह ऐलान किया है कि न्यूजीलैंड के सभी सरकारी विभागों और इंस्टीट्यूशन को साल 2025 तक कार्बन न्यूट्रल किया जाएगा, यानी यहाँ कार्बन उत्सर्जन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में सूर्यधार झील का उद्घाटन किया गया है? तो उत्तराखंड राज्य में सूर्यधार झील का उद्घाटन किया गया है। यहाँ पर बात हुई है उत्तराखंड राज्य की, इसके बारे में जान लेते हैं। जैसा कि मैंने कहा था पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे, आप लोगों की Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी स्ट्रांग होगी।
उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई थी। राजधानी है देहरादून और गैरसैंण। मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य और मुख्य न्यायाधीश हैं के एम जोसेफ। और तीन पड़ोसी राज्य हैं हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में 21वां हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया गया है? तो नागालैंड राज्य में 21वां हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया गया है। इसके बारे में जान लेते हैं। यह एक 10 दिवसीय वार्षिक उत्सव है जो 1 से 10 दिसंबर के बीच मनाया जाता है और यह त्योहार समृद्ध सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक है जो नागा युवाओं की ऊर्जा और जीवंतता को प्रदर्शित करता है और इस त्योहार को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पूरी तरह से आभासी मोड में मनाया गया है। यहाँ पर आप लोगों का वीडियो फिनिश होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.